So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे HPCL के बारे में। So guys, Hindustan Petroleum Corporation Limited, यहाँ पर अगर देखें तो लास्ट ट्रेडिंग सीजन हमें क्लोजिंग देता हुआ नजर आया 251.55 रुपीज़ के अराउंड। यहाँ पर स्टॉक में रिटर्न्स की बात की जाए तो 1.85 रुपीज़ तक के रिटर्न हमें लास्ट ट्रेडिंग सीजन देखने को मिले हैं। 0.74% के बेसिस पे ये शेयर बढ़ा है और आगे भी हम उम्मीद कर रहे हैं स्टॉक में और बड़े लेवल अचीव हो और बिल्कुल यहाँ पर लॉन्ग टर्म का TARGET यहाँ पर आप 500 तक भी रख सकते हो। सो गाइज, यहाँ पर आप अगर देखें तो लास्ट वन मंथ में स्टॉक ने अच्छी तेज़ी बताई है। 8.85 रुपीज़ के अराउंड शेयर यहाँ पर बढ़ता हुआ नज़र आया है 3.65% के बेसिस पे। और यहाँ पर अगर देखें तो सिक्स मंथ में क्या देखने को मिल रहा है, लास्ट सिक्स मंथ की अगर बात की जाए तो स्टॉक यहाँ से अगर देखा जाए गाइस तो इस पर्टिकुलर लेवल से रिजेक्शन ले रहा था, बट अभी उसी लेवल को ये ब्रेक करता हुआ नज़र आ सकता है। दो सौ साठ रुपये तक की रैली हमें कुछ दिनों में देखने को मिलने वाली है। और छः महीने के रिटर्न्स की मैं बात करूँ तो थर्टीन पॉइंट सेवेंटी रुपीज़ के अराउंड शेयर यहाँ पर हमें रिटर्न देता हुआ नज़र आया है five point seventy six percent के बेसिस पे। सो यहाँ पर स्टॉक में आखिर डिविडेंड हमें कब मिलेगा? तो गाइस यहाँ पर डिविडेंड को हम देखेंगे आगे कि कब मिल सकता है, बट उससे पहले ये स्टॉक आपको काफ़ी ज़्यादा सस्ते में मिलेगा। यहाँ पर वन ईयर में अगर आप देखो तो यहाँ पे seventy three point forty five rupees के अराउंड यहाँ पर ये शेयर गिरता हुआ नज़र आया है। 22.60% के बेसिस पे ये गिरावट है और यहाँ पर ये गिरावट भले ही हो बट एक ब्रेकआउट भी है हमारे पास और इसके बाद शेयर ऊपर की ओर जा रहा है। सो डिविडेंड की बात कर रहे थे हम। सो गाइज यहाँ पर अगर देखें तो इसकी डिविडेंड हिस्ट्री को हम देखेंगे और हमें डिविडेंड कब मिलेगा वो यहाँ पर हम प्रेडिक्ट करने की कोशिश करेंगे। सो, यहाँ पर 2022 में HPCL ने सिर्फ एक बार डिविडेंड दिया है। यहाँ पर अगस्त के मंथ में हमें डिविडेंड दिया था लगभग चौदह रुपये के अराउंड का, बट उसके बाद यहाँ पर 2021 में भी अगर देखें तो सिर्फ एक बार डिविडेंड मिला है। 2020 में भी एक ही बार डिविडेंड मिला, दोनों ही बार यहाँ पर जुलाई के अराउंड हमें डिविडेंड मिले हैं। फिर 2019 में हमें दो बार डिविडेंड मिले और यहाँ पर अगर देखें 2019 के फैब में हमें डिविडेंड मिला था, उसके बाद 2018 में हमें फरवरी में डिविडेंड मिला, फिर उसके बाद 2017 में यहाँ पर एक बार जुलाई में मिला था, एक बार मार्च में मिला था, मार्च में दो बार डिविडेंड मिला है, 2016 में जुलाई में मिला और मार्च में मिला। तो गाइज़ यहाँ पर जो इसकी डिविडेंड हिस्ट्री है इसको देखकर लगता है स्टॉक या तो मार्च के अराउंड डिविडेंड देगा या फिर फरवरी में, और या फिर ये डिविडेंड दे सकता है। आ, देखा जाए तो डिविडेंड हमें मिल सकता है जुलाई के मंथ में। क्यों गाइस मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ? क्योंकि अभी की अगर बात करें तो क्वार्टर थ्री के जो रिजल्ट्स हैं वो अनाउंस हो रहे हैं और ज़्यादातर हमने यहाँ पर देखा है कि HPCL की जो रिजल्ट्स हैं वो हमें मार्च में देखने को मिले हैं। सो गाइज़ यहाँ पर बिल्कुल एक पॉसिबिलिटीज़ है कि हमें मार्च में ही डिविडेंड मिल जाए और अगर फरवरी में भी अनाउंसमेंट होता है तो बिल्कुल यहाँ पर फरवरी में डिविडेंड हमें मिल जाएगा। बट यहाँ पर मार्च एक इंपॉर्टेंट मंथ है जहाँ हमें डिविडेंड मिल सकता है। सो गाइज़ यहाँ पर डिविडेंड की तो हमने बात कर ली, अब बात करें इसके लेवल्स की तो वन वीक के टाइम फ्रेम पर हमारे पास ऑलरेडी एक शानदार ब्रेकआउट मिला है। उसके बाद स्टॉक सस्टेन करके ऊपर की ओर मोमेंटम यहाँ पर बता रहा है। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो इस पर्टिकुलर लेवल पे हमें स्टॉक में कई बार रिजेक्शंस फेस करने पड़े हैं। 350 रुपीज़ के लेवल से स्टॉक यहाँ से गिरा था, फिर यहाँ से गिरावट आई, फिर यहाँ से गिरावट आई, फिर यहाँ से। तो यहाँ पे कई बार स्टॉक ने रिजेक्शन लिए और फाइनली स्टॉक ने इस लेवल को यहाँ पर ब्रेक किया। ब्रेक करने के बाद ऊपर गया और यहीं से सस्टेन करके शेयर ऊपर की ओर जा सकता है। तो यहाँ से एक तगड़ी रैली हमें देखने को मिल सकती है। 350 रुपीज़ के अराउंड यहाँ पर अगर देखें तो ये शेयर अच्छा मोमेंटम बता सकता है। यानी अब ये स्टॉक ट्रेड कर रहा है 250 के अराउंड और यहाँ पर अगर 350 तक जाता है तो बिल्कुल हमें सौ रुपये का प्रॉफिट स्टॉक में देखने को मिलेगा। सो यहाँ पर अगर देखें वन मंथ के टाइम फ्रेम पर भी एक सिमेट्रिकल टाइप पैटर्न क्रिएट हो रहा है। यहाँ पर अगर देखा जाएगा तो 500 का TARGET मैं इसीलिए बोल रहा हूँ क्योंकि यहाँ पर 500 का TARGET हमें मिला था और बिल्कुल उसके बाद अगर देखें स्टॉक में गिरावट आई, उसके बाद यहाँ पर इसने सपोर्ट लिया, फिर यहाँ पर सपोर्ट लिया, फिर यहाँ पर सपोर्ट लिया। तो सॉरी गाइस यहाँ पर रिजेक्शंस हैं और यहाँ से बिल्कुल अपसाइड डाउन मोमेंटम स्टॉक में है और अब ये बिल्कुल इस लेवल को ब्रेक करने की कगार पर है और यहाँ पर ये ब्रेकआउट अगर मिलता है तो स्टॉक में जो 500 का लेवल है वो इजी तरीके से यहाँ पर अचीव हो सकता है। तो इस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है। तो 500 का लेवल यहाँ पर जल्द ही अचीव होता हुआ नज़र आने वाला है गाइस, क्योंकि एक सिमेट्रिकल पैटर्न और बिल्कुल जिस वे में ब्रेकआउट मिलता है उसी वे में ये शेयर जाता है और कंफर्मेशन है हमारे पास, क्योंकि यहाँ से भी स्टॉक में ऊपर की ओर के ही मोमेंटम नज़र आता है और यहाँ से भी ये शेयर ऊपर की ओर ही जाने की पूरी कोशिश इसकी रहने वाली है। तो इस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है। पाँच सौ रुपये का टारगेट हमें यहाँ पर अचीव हो सकता है। और यहाँ पर अगर देखें तो स्टॉक में अभी के लिए 25% आप इन्वेस्ट कर सकते हो अपने कैपिटल का, और फिर इस लेवल पे ब्रेकआउट देता है तो और यहाँ पर 25% यूज़ कर लेना। और जैसे ये सस्टेन करने आता है तो बिल्कुल आप सस्टेन करके ऊपर जाता है तो बिल्कुल आप 50% अपने कैपिटल का यूज़ कर सकते हो। सो, कल के लिए भी हम पॉजिटिव हैं। यहाँ पर अगर देखिए गाइस डे वन टाइम फ्रेम पर एक कहे तो head and shoulder type pattern आप इसे कंसिडर कर सकते हो। यहाँ से रिजेक्शन था, यहाँ से रिजेक्शन था और वहीं पे ब्रेकआउट हमें मिला है। सस्टेन करके स्टॉक ऊपर की ओर जाने के लिए रेडी है। तो यहाँ पर मंडे के लिए टारगेट मेरे बेसिस यहाँ मेरे हिसाब से यहाँ पर देखें 260 के अराउंड ये शेयर इजी तरीके से हमें जाता हुआ नज़र आ सकता है। सो गाइज़ यहाँ पर HPCL को लेकर काफ़ी कुछ बातें हमने कर ली है। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना और कोई भी शेयर में इन्वेस्टमेंट करने से पहले इन शेयर्स का एनालिसिस कर लेना। Thank you.